CSK ने छीनी जड़ेजा की उपकप्तानी, अब ये खिलाड़ी बनेगा CSK का नया उपकप्तान। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel SK sport के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आखिरकार जड़ेजा से उपकप्तानी क्यों छीन ली गई है और कौन होगा CSK का नया उपकप्तान। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और साथ ही आप भी CSK टीम के फैन है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। आईपीएल 2022 में चेन्नई के कप्तान बने Ravindra jadeja ने कप्तानी छोड़ने का फैसला कर लिया है। chennai super King के खराब प्रदर्शन और खुद के खराब प्रदर्शन पर यह बड़ा फैसला लिया है। जड़ेजा अब CSK कप्तान नहीं रहे। जड़ेजा कप्तानी छोड़ने के बाद CSK के नए कप्तान दोबारा Mahendra Singh dhoni बन चुके हैं। जब Mahendra Singh dhoni कप्तान हुआ करते थे तो Ravindra jadeja उप कप्तान रहते थे, लेकिन जड़ेजा कप्तानी छोड़ने के बाद ऐसा नहीं होने वाला है। CSK के नए कप्तान Dhoni को दोबारा बनाए जाने पर उप कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ को अपॉइंट किया गया है। अब CSK के नए उप कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ होंगे। आप बता दें, chennai super King का प्रदर्शन अभी तक कुछ अच्छा नहीं रहा है। खेले गए आठ मुकाबलों में से केवल दो ही में जीत हासिल मिली है। वहीं अब प्लेऑफ में पहुंचना CSK के लिए मुश्किल दिखाई दे रहा है। आपको क्या लगता है CSK टीम प्लेऑफ में पहुंच पाएगी या नहीं? आप अपनी महत्वपूर्ण राय comment बॉक्स में बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आईपीएल से जुड़ी छोटी बड़ी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार।